असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स, आज मेरे पास आपने लेकिन लिए उसे हैं कि जो मैट्रिक और इंटिंविडियेट की स्टूडेंट्स हैं, उनको प्रमौट करने का फैसला किया गया है सबसे ज़ए धा कॉंग्रेट्स तो उन लोगों को है जिनको डाउट था कि इस साल भी उनकी सैपली आ जाएगी और फैल हो जाएँगे कि इस साल जो गॉर्णेंट है उसने फैसला किया है कि किसी भी बच्चे को फैल नहीं किया जाएगा उन सब बच्चों को फेल हो रहे होंगे जिनके 33% से कम मार्ट उगे उनने 33% मार्क लेकर प्रमॉट कर दिया जाएगा तो कहने का मतलब है कि इस साल कोई भी बच्चा फेल नहीं होगा, सब बच्चों को प्रमॉट कर दिया जाएगा, यह decision final हो चुका है तो आप में से जो भी बच्चे इस ड्राउट में थे कि उनकी सेप्ली आईगी या कोई भी टेंशन थी तो टेंशन फ्री हो जाएं क्योंकि इस साल कोई भी बच्चा फेल नहीं हो रहा है में नेक्स में ऑगले साल से पहले जाने हैए बच्च च्पना फेल एजहते थे लेकिन नेक्स टाइम सी होगा भी होगा कि जो मैट्रिक के पेपर्स हैं वह साल में दो भार लीए जाएंगे और जो supplementary papers हैं, उनका नाम कैंसल कर दिया जाएगा, उन बच्चों को supplementary papers में count नहीं किया जाएगा, उनके papers हो हैं, वो भी आम papers होंगे, उनमें count किया जाएगे, इसके बाद ये फैसला किया गया है, जो हमारे papers होंगे, वो मई और जून के मन से start कर लिए जाएगे, जो metric and intermediate के papers हैं, और next हमारे पास ये news है, जो next session होगा हमारा, वो next August ते शुरू किया जाएगा, और जितने भी हमारे वरतानीमी sessions होंगे, अब सारे अगस्ते शुरू किया जाएगे, तो students, अभी तक की news यही थी, and again, बहुत सदा congratulations, तो students, जो metric and intermediate के students हैं, आप उनको मुबारिक हो, कि अलापिस